हेलो एवरीवन वेल्कम टो दे यूटूब चैनल ऑफ पर्फेक्शन आईएस सो वल्ड जोग्रफी के सीरीज में आज हम एश्या कॉंटिनेंट को डिसकस करने वाले हैं तो चलिए सुरू करते हैं और मैं पहले ही बता देता हूँ अगर BPSC के रिस्पेक्ट में हम देखेंगे तो जो एश्या कॉंटिनेंट है वह ज्यादा इंपॉर्टन हो जाता है क्योंकि वह उसके जो एफेक्ट्स होते हैं वह इंडिया पे ज्यादा परते हैं इस वज़े से जो कॉंटिनेंट से आने क चांसेज बहुत ही जादा रहता है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम कुछ facts को देखेंगे इसमें सबसे पहला fact है कि जो एश्या है वो वोल्ड का largest continent है मतब सबसे बड़ा continent कौन सा है एश्या है और अगर इसी से पूछे है कि second पे कौन सा है तो हमने देखा था कि second पर है एफ्रीका आगे बरते हैं और अगर हमसे percentage wise पूछता है तो वो पूछ सकता है कि जो अर्थ का total land area है ठीक है तो अर्थ के total land area का जो एश्या है वो कितना component है वो है 30% अगर इसी चीज को हम आफ्रीका के respect में देखे तो कहता था वो approximately 20% था ठीक है तो एश्या का आफ्र है कि अर्थ के total surface area का अर्थ के total surface area का ये 8.7% है यहाँ पर land area का था ये surface area का था अब हम देखते हैं कि जो एश्या कॉंटिनेंट है वो कहाँ पर located है और इसके boundaries क्या क्या है अगर हम इस्ट में देखते हैं तो Swiss Canal है अगें एफ्रिका में हमने पढ़ाया था Swiss Canal के बारे में ज Ural Mountains था Ural Mountains क्या था जो रश्या का part Europe में है और जो रश्या का part Asia में है और Asia में है वहाँ पर जो division था उसको हम लोग Ural से देखते हैं तो Ural's के इस side था Europe और इस side है Asia ठीक है रश्या का दोनों part था तो वहाँ पर हम लोग देख ली कि यह Ural's था यहाँ पर Swiss Canal है यहाँ पर Ural River है उसके बाद यह जो है Caucasus Mountain जो हमने देखा था Europe के मैप में वह South के मतलब Caucasus Mountain के जो South का part है उसे हम Asia कह सकते है और यहाँ पर Caspian Sea और Black Sea के South में भी हम उसे बोलेंगे East में हम देखते हैं तो एक बहुत बड़ा Ocean है उसको हमनों क्या बोलते है Pacific Ocean South में हम देखते है Indian Ocean है Indian Ocean एक लौटा कॉंटिनेंट है जो किसी कंट्री के नेम पे है जो है हमारा प्यारा भारत इंडिया तो इंडिया के नाम पे Indian Ocean को रखा गया था and on the North by the Arctic Ocean तो North में क्या था Arctic Ocean उसके बाद हम देखते हैं कि अगर Highest Place और Lowest Place पूछता है तो Highest Place जो है पहले आप देख लो उसके और मैं जूम करके भी दिखाऊंगा तो यहां पर देखो है Ural Mountain ठीक है उसके देखो यह था Ural River यहां पर देखो Caspian Sea अराल Sea आगे मैप में Caspian Sea को और अच्छे से मत देखेंगे यहां है देखो Black Sea यह Meditarian Sea था ठीक है तो अभी देखो पूछता है कि थंड में जो बारिश होती है थंड में जो यहां पर पंजाब, हर्याना, देली, फिर कभी कभी West Bengal, UP साइट तक भी बारिश पहुंच जाती है तो इसको बोलते है North Western Disturbance, तो अगर पूछता है कि जो North Western Disturbance है वो कहां से आता है तो उसका अंसर यही है कि वो Meditarian Sea से उठके वो हवाएं आती है और वो अपने साथ बारिश लेके आती है Next देखो यहाँ पे था Sinai Peninsula, क्या था? Sinai Peninsula, एजिप्ट का पार्ट था, वहाँ पे हमनों देखा था कि जो स्वेच कैनल है नीचे अगर आजाओ, तो वह क्या हो जाता है? Red Sea, Gulf of Adam, Arabian Sea, यहाँ पे है Sicilys, यह आफ्रिका का पार्ट है यहाँ देखो मालदीब्स है, काफी अच्छा टूरिस डेस्टिनेशन है, यह हमारा प्यारा भारत का लक्षदीब आइलेंड, सिर्लंका, पाक स्ट्रेट, बेव बेंगोल, अंडमान और निकोवार आइलेंड, अब हम इधर चले जाएंगे तो यहाँ था मलक्का स्ट्रेट, काफी इंपॉर्टन स्ट्रेट है, स्ट्राटिजिक पॉइंट अब यह देखो इंडोनेशिया, फिर यहाँ पे सिंगापूर, मलेशिया, ब्रूनेई, फिलिपिन्स, ग्रूप आफ आइलेंड्स, इंडोनेशिया, इधर फिर ऑस्टेलिय का पार्ट चला जाता था, यहाँ देखो Pacific Ocean, East China Sea, South China Sea, यह जो पूरा पार्ट था, यह से वियतनाम बोलते हैं, यहाँ देखो Taiwan, China, Taiwan Conflicts हमेशा सुनते हैं, Yellow Sea, फिर देखो North Korea, South Korea, North Korea, South Korea, Sea of Japan, यह पूरा जापान, Hokkaidu, Honsu, Sikoko, यह उनके आइलेंड्स है, कूरिल आइले यहाँ देखो Bering Sea है, Sea of Octos को यहाँ पर है, यह भी मॉर्टेट है, उसके बाद हम लोग Bering स्टेट से इसको बाहर चल जाएंगे, यहाँ पर क्यों से लाइन जाता है, तो International Line जो है, International Time Line जो है, यहाँ से पास होता है, Bering स्टेट के पास है, उपर हम लोग पहुँच और इनके boundaries को हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है, अब हम थाँसा zoom करके भी एक एक चीजों को थाँसा detail में देख लेते हैं, तो सबसे पहले हमने देखा था, Bering Sea, फिर Kara Sea, Eural Mountains आए थे, Eural Levers, Caspian Sea, Caucasus Mountain यहाँ पर था, Eral Sea था, फिर तो को यहाँ पर important चीज है आर्मेनिया अजर्बेजान का दो एरिया है, नगोर्नो काराबाग, यहाँ पर conflicts होती है, अगर आप से पूछा जाएगा कि इंडिया ने किस country को, अभी कुछ red ars और missiles दिये हैं, तो आप इसे comment section में बताओ, फिर देखो यहाँ पर है Black Sea, Mediterranean Sea, यह देखो Turkey है, ठीक है, यहाँ पर हमने क्य आप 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 था, बॉस्फोरस स्ट्रेट, डार्डिनल्स सी, है न, स्ट्रेट, सॉरी, फिर देखो Israel, Red Sea, Gulf of Aden, येमेन, ओबेन, UAE, अभी World Cup का हुआ हुआ, है न, पूछ सकता है आप से, फिर देखो countries को तुम बाद में देखेंगे, फिर Arabian Sea, सेशिलीज, माल्दीव, प Yellow Sea, East China Sea, Sea of Japan, Sea of Oxford, Bering Sea, Bering Strait, Arctic Ocean, इस तरीका का overall हम ने देख लिया, कि जो मतलब कि Asia है, उसका location कहां पे है, इसके boundary risk कहां कहां पे है, अब आगे हम लोग देखते हैं, कि जो Asia का Regional Divisions है, उसको भी हम लोग को अच्छे से पढ़ना जरूरी है, तो वहाँ पे हम लोग 5 और 6 Divisions ह तो पहला जो हम लोग division देखते हैं, वो देखते हैं Central Asia के बारे में, मतलब Asia का जो center है, है ना, जो Caspian Sea के इधा जो countries थे, कजागिस्तान, करीगिस्तान, तजागिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उजबेगिस्तान, तो ये 5 countries हैं, जो Central Asian countries आते हैं, उसके बाद हम लोग देख इसके बाद Northern Asia में एक लोटा country कौन सा है, रशिया, South Eastern Asia, ये काफी important भी रहता है, जैसे Asian countries भी पूल सकता है कि कौन कौन countries Asian के members हैं, ठीक है, इसको मैं आगे दिखाऊंगा, इसमें एक नया 11th member भी आया है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, तो South Eastern Asia में, Brunei, Myanmar, Cambodia, आप भी साथ में आप में साथ बोलो और मैपिंग करो तो ये country ज्याद रहेंगे, इंडोनेशिया, लॉस, लाउस, मलेशिया, फिलिपिन्स, सिंगापोर, थाइलेंड, तीमोर लिस्टे, जो ये 11th country का बारे में मैंने बताया था, उस country का नाम है तीमोर लिस्टे, उसके बाद व अब Western Asia, again very important strategic point of view से, current affairs के हिसाब से भी, तो अब देखो पहले, अर्मेनिया, अजर्बैजान, मारेन, सिप्रस, जॉर्जिया, इरान, इराक, सिप्रस भी काफी important है, और काफी current affairs में रहता है, इराक, इस्रेल, इस्रेल को हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि इससे ब कुवेट, लेबिनन, ओमान, स्ट्रेट ऑफ पैलेस्थीन, कतर, साओधी अरबिया, सीरिया, टर्की, युएई और येमिन, तो हमने यहाँ पे six regional divisions of Asia को देखा, इसमें मैंने बताया कि आपको Asia country के बार, Asian country के बारें बताऊँगा, तो देखो यह 10 Asian countries है, और अगर 11 पूछे तो देखो, ब्रुनाई, मेनमार, कमबोडिया, फिलिपिन्स, इंडोनेशिया, सिंगापोर, लॉस, थाइलेंड, मलिशिया और वियतना, तो यह 10 countries है, जो Asian का पार्ट है, अगर मैप बाइस देखोगे, तो यहाँ से भारत से हम लोग आ जाते हैं मेनमार में, मेनमार से यहाँ पर है वियतना, तो 1, 2, 3, 4, 5 countries यहाँ पर हो जाते हैं, फिर देखो मलेशिया, सिंगापोर, ब्रुनाई, फिलिपिन्स, और इंडोनेशिया, तो 10th and 11th one is तीमोर लेस्ट हैं, उसके बाद हम लोग तो और अगर अच्छे से countries को देखें, तो अभी हमने यह तो देख देख लिया, फिर देखो North Korea, South Korea, Japan, Taiwan, Mongolia, Russia, China, यहाँ तर तो clear है, लेकिन problem कहा होती है, जब हम लोग तो इधर जाते हैं, Central Asia, तो यहाँ पर देखो Central Asian countries हो था, तो यहाँ पर इंडिया का यह मैं आप है, तो अगरबर था तो मैंने से ठीक कर दिया, यहाँ पर देखो 5 countries है, क तर्कमेनिस्तान, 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 तर्कमेनिस् पे अटाइक किया था यहां दखना जॉर्जिया अर्मेनिया अजर्वेजान अर्मेनिया अजर्वेजान कॉन्फिलिक्ट यहां दखना यह देखो टर्की सिप्रस सिप्रस टर्की का कॉन्फिलिक्ट था यह देखो सीरिया यहां पहे देखो लेबिनन इस्रेल जॉर्डन और स जरूरी है, यह तो Central Asian countries है, समझ में आ गया, अगर यहाँ पर पूछता है ना कि जो Caspians ही है, इसके चारों और कौन से countries है, तो उसको तारीक से याद रख लेना, तारीक में T is Turkmenistan, this is T, this is A, अजर्बैजान, ठीक है, R is for Russia, R is for Russia, I is for Iran, and K is for Kazajistan, तो इसको याद रखना, अब confuse नहीं करना है, कि case for Kazajistan है, कि case for Kazajistan है, तो इससे आपका solution बन जाता है, उसके बाद मैंने बताया था कि Israel को हम लोग अच्छे समझेंगे, तो देखो अगर यह Egypt है, Sinai Peninsula वाला पार्ट है, तो इधर Israel है, इधर Jordan है, इधर हम लोग Syria को देखते है, और इधर Lebanon है, तो कौन countries है, Egypt, Lebanon, Syria और Jordan, बीच में है हमारा Dead Sea, ठीक है, यहाँ पर salt content इतना ज्यादा होता है, इसलिए से Dead Sea बोलते हैं, क्योंकि living organisms नहीं रह पाते हैं इसके अंदर, तो यह Dead Sea कहा है, Israel और Jordan के बीच में है, उसके बाद अगा Israel से रिट पूछेगा, तो कुछ important चीज़े पूछ सकते है, क्या पूछ सकता है, गाजा स्ट्रिप, बहुत important है, गाजा स्ट्रिप, West Bank और Golan Heights, क्या तीन को बताया, गाजा स्ट्रिप, West Bank और Golan Heights, तो यह याद कर लो, कि यह कहाँ पर है, इसके boundary countries कौन से है, अगा Israel का capital है, तो देखो यह है, तेलवी, यह ज आगे बरते हैं, तो आगे का वीडियो, हम नेक्स्ट वीडियो का एक पार्ट बनाएंगे, उसमें मैं आपको Physical Division of Asia पनाऊंगा, थैंक्यू